क्या आप एक IPHONE खरीदने जा रहे हो? तो आपको ये बातें IPHONE के बारे में पता होनी चाहिए। अगर आपको ना हो तो आपके पैसे waste हो सकते हैं। हेलो गाइस, मेरा नाम है कुलविंदर और आप देख रहे हैं टेक्निकल पीपल। तो चलिए दोस्तों, इस टॉपिक के बारे में हम बात करते हैं। IPHONE 5 प्रकार के होते हैं। Number one, brand new. Brand new वो IPHONE होता है जो हम स्टोर्स पर जाकर खरीदते हैं, जैसे कि एप्पल स्टोर से या कोई ऑथराइज उनका शोरूम है वहां से खरीदते हैं, तो वो जो है वो Brand New फ़ोन कहलाते हैं। नंबर दो, replaced हैंडसेट। Replaced हैंडसेट वो होते हैं जो हमें अंडर वारंटी जो है रिप्लेस करके देता है सर्विस सेंटर। जैसे आपने एक IPHONE खरीदा तो उसमें जो है एक साल के पीरियड में कोई प्रॉब्लम आ गई तो सर्विस सेंटर मोस्टली केसेस में आपको जो है IPHONE वो रिप्लेस करके देते हैं, तो उसको बोला जाता है Replaced हैंडसेट। नंबर तीन, refurbished iPhone. Refurbished iPhone वो होते हैं कि जैसे आपने फ़ोन लिया स्टोर पर जाकर, उसमें एकदम से कोई प्रॉब्लम आ गई उसी टाइम उसी स्टोर पर, तो स्टोर वाले क्या करते हैं कि आपको जो है वो नया फ़ोन दे देते हैं, जो आपका ख़राब फ़ोन होता है वो वापस रख लेते हैं। तो एप्पल जो है उस वापस रखे हुए फ़ोन को वापस ले लेती है अपने पास, मतलब कि फैक्ट्री में ले लेती है। तो उसके बाद वो उसको ठीक करते हैं। जैसे मान लो डिस्प्ले की प्रॉब्लम थी तो डिस्प्ले नई डाल के उसको दोबारा मार्केट में सेल किया जाता है और उसकी वारंटी भी दी जाती है, तो उसको बोलते हैं रिफर्बिश स्टॉक। और इसका प्राइस जो होता है वो नए फ़ोन से कम होता है और कह के दिया जाता है कि ये रिफर्बिश स्टॉक है। आपने देखा होगा कि साइट्स पे जैसे फ्लिपकार्ट हो गया, अमेजोन हो गया, वहां पर लिखा होता है कि refurbished IPhone 6, तो उसकी देखेंगे कि प्राइस जो है वो नए से कम होती है। पर कुछ लोगों को ये पता ही नहीं होता कि रिफर्बिश होता क्या है, वो गलती से वो फ़ोन खरीद लेते हैं, बाद में वो सोचते हैं कि ये इतना ज़्यादा मैंने सस्ता कैसे खरीदा फ़ोन। पर ये ध्यान रखने वाली बात है कि रिफर्बिश स्टॉक वही होता है जिस पे कोई पहले प्रॉब्लम आई होती है तो कंपनी उसको दोबारा ठीक ठाक करके बेचती है। नंबर चार, डेमो डिवाइसेस। डेमो डिवाइसेस वो IPHONE होते हैं जो एप्पल अपने रिटेलर्स को डेमो के लिए देते हैं, मतलब कि डिस्प्ले पे लगे होते हैं। आपने देखा होगा स्टोर्स पर, वहां पर डिस्प्ले के लिए IPHONE लगे होते हैं। तो कुछ टाइम बाद जो रिटेलर जो होते हैं इसको सेल कर देते हैं ताकि जो है उनका रेवेन्यू निकल सके। नंबर पाँच, Personalised iPhone. आपने देखा होगा कि बहुत सारे IPHONE जो होते हैं वो गोल्ड कलर के होते हैं, बहुत ही शाइनी होते हैं, कोई डायमंड वाले होते हैं। ये जो IPHONE होते हैं वे स्पेशली डिजाइंड करवाए जाते हैं एप्पल से। तो बात ये आती है कि दोस्तों कि आप कैसे चेक कर पाएंगे कि ये फ़ोन है जो ये नया फ़ोन है कि ये Replaced हैंडसेट है, कहीं मेरे को रिफर्बिश स्टॉक तो नहीं दे दिया, कि मेरे को जो है Personalised हैंडसेट तो नहीं दे दिया। मतलब कि आज मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको कैसे चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं बताता हूं इसके कोड वर्ड क्या है। सबसे पहले जो है आपको IPHONE की सेटिंग्स में जाना है। फ़ोन खोलिए, वहाँ पर सेटिंग्स में जाइए, फिर जर्नल में जाइए, वहाँ पर ऑप्शन मिलेगी आपको जनरल, वहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जाना है अबाउट में। जैसे ही आप अबाउट में जाएंगे वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा IPHONE मॉडल नंबर।
अगर ये मॉडल नंबर एम से स्टार्ट हो रहा है इट मींस जो आपने IPHONE लिया है वो Brand New है। अगर मॉडल नंबर एफ से स्टार्ट हो रहा है इट मींस ये रिफर्बिश स्टॉक है, इसको दोबारा ठीक करके आपको सेल किया गया है। एन का मतलब है ये Replaced हैंडसेट है, ये सर्विस सेंटर से रिप्लेस होके मिला गया फ़ोन है। अगर पी से स्टार्ट हो रहा है इट मीन्स क्या है कि ये Personalised iPhone है। अगर ये थ्री से स्टार्ट हो रहा है इट मीन्स क्या है कि ये डेमो डिवाइस है, ये डिस्प्ले पे लगा हुआ आपको फ़ोन बेचा जा रहा है। ये थी बहुत ही यूज़फुल इन्फॉर्मेशन जो मैंने आपके साथ शेयर की और आप भी अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मैं ऐसी ही बहुत ही इंफॉर्मेशनल वीडियोस बनाता हूं जिससे आपकी नॉलेज बढ़ेगी। Thank you very much to watch my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।